नमस्कार दोस्तों मैं संदीव स्वागत है आप सभी का आज किस नई क्लास में दोस्तों आज किस वीडियो में बात करने वाले हैं बीए के हिंदी के मोस्ट इंपॉर्टन कोईश्चन और एंसर के बारे में टॉप लेबल के कोईश्चन और एंसर होने वाले हैं तो वीडियो के साथ कह सकता हूं आपको एक्जाम में काफी मदद मिलेगी इन सभी कोश्चनों से जो आज किस वीडियो में बताने वाला हूं वीडियो को सुरू से लाश तक देखेंगे तभी सारी जानका यो तभी सारे यहीं साथ में सनस्थर प्रणाली परन वाला हूने वाला है वह होना है सब्रेखल पूछे जा रहा है करने था यानि कि कोईष्टन का बेस ऐसे हो रहा है कि 40 कोईष्टन पूछे गए थे 40 के 40 अब्जेक्टिव यानि कि अध्याम वहाँ पर कुछ तो आज किस वीडियों हम बात करने वाले हैं सारे बहु बिकिल्पे प्रस्न क्योंकि हो सकता है कि फिर से यह रोल्स आ जाए कि इंवर्शेटियों में जो परिच्छाएं होने वाले हैं वो सभी फस्टियर के जो हैं फस्ट में पूछे जाएं तब भी अगर नहीं भी पूछ पूछे जाएंगे तो कुछ कुछ आपके बहुवे किल्पे पूछे जाएंगे यह कंफरमेटिक है तो वही सारे इंप्वाटेंट है जो कि मैं आपको बताने वाला हूं पहला कोश्चिन आज कि वीडियो मैंने रखा है भारतें धरुष्चंद का जन्म कब हुआ था तो अप लोगों को आफसे मिल जाएंगे समय से जो राइट है उसे आप लोगों को बदाना है कमेंट सेक्षिन में नहीं मालूम है चैंसर बताउंगा और जिस आप लोग नोट डाउन कर लिजेगा या स्कीन सोट ले लिजेगा जिससे आपको बाद में भी पढदने में असान सब्सकार नौ सितंबर सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब करेंगे यानि कि इस नमबर सकता है कि बारतेंद का या फिर सब्सक्राइब भारतेंदु का जन्म हुआ था कहां पर हुआ था आपको मिल जाएंगे कासी में प्रियाग में मत्वरा में आयोध्या में तो भारतेंदु जी का जो जन्म हुआ था वह हुआ था कासी में इसलिए हम इस कोश्चेंगे जो राइंसर सेलेक्ट करेंगे वह करेंगे ए काशी में भारते इंध्वारिश चन्द जी का जन्म हुआ था चलिए नेक्ट कोश्चन के बढ़ते हैं नेक्ष कोश्चन है कि भारते इंध्वर चन्द के पिता का नाम था यानि को तो आपसन आपको मिली गया है गोपाल डाश गिर्धरधाश, गोपाल दीओ गिर्धरधाश, गोपाल सौरूब गिर्धरधाश, गोपाल चंद गिर्धरधाश तो similarity आपको देखने को मिलेगी यानि कि similar नाम है confusion जरा सभी नमत रखिएगा मन में समझ दीजेगा कि इनके पिता का क्या नाम है तब ही आप लोग उसका answer कीजेगा जब आपका एक्जाम होगा तब इस question का right answer हो जाएगा गोपाल चंद जी की माता का क्या नाम था question आपको घुमा फिराके हो सकता है कई टाइप में पूछाजा सकता है लेकिन जो उसका मतलब कि यहां कि फोगा इस को ये जिए की उनकी माम था रामरती पारवती मालती शिवपती तो इन आपसरों में से जो right answer हो जाएगा वो हो जाएगा पारबती देवी जान रखेगा B number भारतेंद्ध हरिश्चंद जी की जो माता थे उनका नाम था पारबती देवी याद रखेगा ठीक है बढ़ेंगे हम अगले question के और ओला question है कि भारतेंद्ध हरिश्चंद का जन्मकासी की सब्सक्राइब और नष्ट है से दुली चंद नदर हो जाएगा तो नमसके 5 प्रकर scientific हो जाएगा वह आप लोग को जिन चात्रों कमालों में कमेंट सेक्षर में बेशक बताएंगे फिर आइस कोशेंगे जो राइट हो जाएगा वह हो जाएगा सेट अमी चंद यानि कि ए नमबर ठीक है चलिए अगले कोशिंद को बढ़ते हैं लिखा कि भारतियंद हरिस्चंद भी मिल जाएगी चाजनुरी 883 या फिर चाजनुरी 885 या फिर चामार्च 1884 या चामार्च 1885 तो चे नमबर जो कोश्चन उसका राइट एंसर हो जाएगा वह जाएगा छे जरूरी 885 इस भी में इनका देहावासन हुआ था यानि भारतियंद हरिस्चंद जी का तो याद रखेगा कुछ टाइप हो सचते हैं वर्ड टाइप करने मिश हो जाएगा उसके लिए सोरी आप लोग धान समझ जाएगा कि भारतियंद हरिस्चंद जी के बारे में बात करने ठीक है निश्च कोश्चन है कि भारतियंद हरिस्चंद द्वारा संपादित प्रकासित पत्रक नहीं उसका क्या नाम है नंबर एक कवी वचन सुधा हरिस्चंद पत्रिका बाला बोधनी और नेश्ट है उदन्त मारतेंड तो साथ नंबर जो कोश्चन है उसका राइट एंसर हो जाएगा उदन्त मारतेंड इनकी जो है वह संपादित प्रकासित पत्रिका यहीं नहीं औ और सारी है इन में से जो है कवी वचन सुधा हरिस्चंद पत्रिका बाल बोधनी बाला बोधनी ठीक है नेश्ट कोश्चन इसी में है लिखा की भगवद भक्ति तोस्टी पत्रिका के संबातक थे भारतेंड नहीं प्रताब नातुराम संकर तो ध्यान दीजेगा ठीक है चले बढ़ते हैं नेश्ट कोश्चन के और नेश्ट कोश्चन क्या कह रहा लिखा कि निम्रिखित साहितिकारों में से या किष्णे लिखा की हिंदी नई चाल में धली द्यान देजेगा मोश्य इंपॉर्टेंट और टॉप लेबल का कोश्चन है आप सर मिल जाएंगे भारतियां धरिश्चन्द ने कहा परताब नयार्मिस्ट ने कहा रामचंद सुकुल जी ने कहा चार महापरसाथ दुबेदी जी ने कहा है तो इस ऊसीजक कोश्चन की पढ़ेंगे कि भारतियंद हरीचंद ने इनमें से किस नाम से घज़ले लिखी जफारा य lush जैघन ने एप नाम की गजले लिखी हैं नेस्ट को बढ़ेंगे लिखा है कि निजी भासा उन्नती ठीक है निजी भासा उन्नत हवे सब उन्नती को मूल इस पंक्त की रसनाकार कौन है अफ्चन आपको मिली जा रहे हैं इस को राइट एंसर हो जाएगा वह जाएगा बी नंबर भारतेंद हर जान देजेगा ठीक है बढ़ेंगे हम अब नेस्ट कोश्चन के ओर लिखा है कि हाहा भारत दुर्दसा ना देखी जाए इस पंक्त के रचैता हैं तो आपका आप्सन मिल जाएंगे महा प्राण निराला सू स्री महादेवी वर्मा बालकर्ष्ण सर्मा नवीन डी नंबर भ लिखा है कि इन में से भारत दुर्दसा अंधेर नगरी नील देवी नहुस तो कोश्चन नमबर 13 को जो राइट एंसर हो जाएगा दोफ्तों वो हो जाएगा आप्सन नमबर कौन सा नहुस ध्यान दिजेगा नहुस ओके किलिक करिएगा नहुस पे ध्यान दिजेगा ठीक ह है क्योंकि जो भारत दुर्दसा अंधेर नगरी नील देवी नहुस नहीं है ठीक है तो यह दान लखेगा यही नहीं है और बाकी सब इनकी नहुस यहाँ पर नहीं है ठीक है इसलिए नेस्ट कोश्चन को बढ़ेंगे लिखा है कि इन में से भारत दुर्द हरिश्चन सारा रशीत नाटक नहीं है नमब्र 1 कर नोनमबर रहें तीन नमबर है वrics भी से मोधी बृते है ब्लushش से मोधिम इंस्ट है प्रेम योगी नी ठीक है लिखा जाता ठीक है सोरी इसके उपर एक मात्रा और रहे हैं कि बस आप समझ लीजेगा ठीक है तो और बाकी जो इनकी क्रतियां है या फिर इनकी जो रसना है इनके द्वारा लिखी थी है ठीक है चलिए बढ़ते हैं अगले कोश्चन के और अला कोश्चन कही रहा कि भारतिय नहीं के इनमें से लेखाक है यानि कि भारतियन जी की जो जीवनी है उनके के जो लेखाक है कौन है अपसरण बाल कर्ष्भट दो नमबर यानि की बी नमबर राधा कर्ष्ण दास तीन यानि सी नमबर बद्दी नरा चौदरी और चार नमबर जो आपसर मिल जाएगा बाल मुकुंद ठीक है तो इन जो आपसरों में से जो दिये गए हैं इनमें से राधा कर्ष्ण दास हम चिलट करेंगे बी नमबर भारतियंद हरिस्चंद जी की जीवनी की वह राधा कर्ष्ण दास इसलिए राइट एंसर हो जाएगा बी नमबर तो दोस्तों आज किस वीडियो में मैंने पूरे का पूरे 15 जो की टॉप ले सब्सक्राइब करने का आपको कौन से सब्जेट का किस प्रकार कोष्टन के कमें जरू बताएं हम आपको और भी कोष्टन परवाइट करेंगे ट्रींडर वीडियो में में निश्ट आप तक लिए